Hello guys, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं डॉक्टर कंचन। सो गाइस, आज का जो वीडियो है काफ़ी खास एंड इम्पॉर्टेंट होने वाला है। सो, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को स्किप मत करिएगा एंड पूरा जरूर देखिएगा। ये जो वीडियो है आप सभी के रिक्वेस्ट पे है, इस पे बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे। इसमें प्रॉब्लम थी और जब डॉक्टर से दिखाया तो डॉक्टर ने आइडेंटिफाई किया कि follicular pharyngitis है। तो ट्रीटमेंट लेने के बाद वो ठीक तो हो गया, लेकिन वापस से रिपीट हो रहा है, तो इसके लिए वो क्या कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि pharyngitis होती क्या है, किस टाइप्स के होती है, इसके होने के क्या कारण होते हैं, लक्षण एंड साथ ही साथ अगर आपको बार बार हो रही है तो उसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा घरेलू उपाय यानी कि होम रेमेडीज के बारे में भी जानेंगे, जिससे आप इसे घर पर आसानी से ठीक कर सकते हैं। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को जरूर दबाइए, इससे मेरे जो भी नए वीडियो आएंगे उनका नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा। जो pharyngitis होती है, पहले इसे समझते हैं कि एक्चुअली होता क्या है। तो pharyngitis, आइटिस का मतलब इन्फ्लामेशन यानी कि सूजन, एंड फैरन मतलब pharynx, जो हमारे pharynx होती है, जो गले में जो पीछे का हिस्सा होता है वहाँ pharynx होती है, वहाँ पर सूजन आ जाती है, इसमें इन्फ्लामेशन आ जाती है। तो इन्फ्लामेशन आने की वजह से गले में खराश रहता है, खिचखिच रहता है, बार बार कफ बनता है, दर्द रहता है। आप अगर पानी भी अगर आप पी रहे हैं तो उसे निगलने में परेशानी आती है। सो, इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं इसमें। साथ ही साथ इसमें लाल दाने भी होते हैं और ये जो लाल दाने हैं कभी कभी बड़े साइज में भी हो जाते हैं, टू टू थ्री एम एम की इसकी साइजेस हो जाती हैं। तो ऐसे कंडीशन में जनरली पेशेंट घबरा जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में आपको घबराने की नहीं, इसे सही तरीके से समझकर और सही इलाज लेने की ज़रूरत है। और ये जो प्रॉब्लम है बहुत बड़ी कोई समस्या नहीं होती है, आसानी से इसे ठीक किया जा सकता है, तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो इसके होने के क्या क्या कारण है पहले हम वो जान लेते हैं। सो गाइस, जो pharyngitis होती है जनरली ये ज़्यादातर करके या जैसे वेदर में जब चेंजेस होते हैं, जब मौसम बदलता है, ठंडी से गर्मी आ रही है या फिर गर्मी से ठंडी आ रही है, चाहे बरसात के बाद अचानक से धूप निकल रही है, ये जो ट्रांजिशन पीरियड होती है, ऐसे कंडीशन में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है गले में खराश होने की। लोगों को गले में खराश रहती है, बार बार आप गले को <clears throat> इस तरीके से करते हैं या फिर गले में बहुत ज़्यादा सूखापन रहता है, ड्राइनेस रहता है। इसके अलावा गाइस, जब ठंड होती है, जब कोल्ड होता है तो उसके कारण भी गले में ड्राइनेस हो जाती है, गले गला जो है वो सूखा सूखा रहता है, तो उस कारण से भी pharyngitis की प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट होता है कि स्मोकिंग, जिन लोगों में धूम्रपान की हैबिट होती है तो उसके कारण भी pharyngitis में अक्सर ही प्रॉब्लम होती रहती है, क्योंकि जो स्मोकिंग जब आप करते हो, जो धुआं होता है आपके जो pharynx होते हैं उसमें जाता है, उसको ड्राई कर देता है, जिसकी वजह से गले में खराश और इरिटेशन जैसी चीज़ें होने लगती हैं। जब धुआं आप इनहेल करते हैं, जब निगलते हैं, अंदर जब जाती है तो आपके गले को भी साथ साथ ये ड्राई करता है और इरिटेट भी करता है। नेक्स्ट है इसकी एयर पॉल्यूशन। जिन लोग जो लोग बाहर बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, आना जाना रहता है, तो एयर पॉल्यूशन के कॉन्टैक्ट में आते हैं। तो एयर पॉल्यूशन की वजह से क्या होता है कि जब आप जो पॉल्यूटेड एयर को सांस के द्वारा लेते हैं तो वो आपके जो pharynx होते हैं उसमें जाके जो उसके डस्ट होते हैं वो फंस जाते हैं, इसके कारण भी आपको pharyngitis की प्रॉब्लम्स हो सकती है। या फिर गाइस किसी को टॉन्सिल में प्रॉब्लम हो, चाहे टॉन्सिल स्टोन हो, चाहे टॉन्सिलाइटिस हो रखी है, तो उसके कारण भी pharynx में इन्फेक्शन हो जाती है और उसमें भी स्वेलिंग आ जाती है। नेक्स्ट है कि अगर आपको बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन हो रखा है तो उस वजह से भी pharyngitis की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। माउथ ब्रीदिंग की हैबिट्स जो होती है, अगर आपको नेजल कंजेशन है यानी कि नाक बंद बंद सा है और आपको सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है, तो सोते वक्त एडल्ट हो या फिर बच्चे हो, दोनों ही मुंह से सांस लेने लगते हैं। तो मुंह से सांस लेने की वजह से जो आपका गला है वो ड्राई होता है, उसके कारण भी pharynx में आपकी प्रॉब्लम्स हो जाती है, pharyngitis की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। सो गाइस ये pharyngitis जो है इसके जो टाइप्स होते हैं वो दो तरह के होते हैं, अक्यूट और क्रॉनिक। दो तरह की pharyngitis होती है। जो अक्यूट होती है वो कुछ ही दिनों में ठीक हो जाती है और जो क्रॉनिक pharyngitis होती है वो दस से पंद्रह दिन के अंदर में ठीक हो जाती है। अगर आपको जो pharyngitis की प्रॉब्लम है दो महीने तीन महीने से लगातार है और वो ठीक नहीं हो रही है तो भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये छोटी सी प्रॉब्लम है, आराम से ठीक हो जाती है। इसके लिए आप घरेलू उपाय कर सकते हैं या फिर आप डॉक्टर से भी कांटेक्ट कर कर दिखा सकते हैं, इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। अब बात आती है कि बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है कि अरे हमें डॉक्टर ने डिटेक्ट किया कि ये granular pharyngitis है, ये follicular pharyngitis है। कोई खास बेसिक डिफरेंस नहीं होता है। जो granular pharyngitis है, follicular pharyngitis है, दोनों ही बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन की वजह से होती है। बस डिफरेंस थोड़ा सा यही होता है कि जो follicular pharyngitis होती है ये ट्रॉमा की वजह से होता है या किसी चीज़ से इरिटेट इरिटेशन की वजह से या फिर कैंसर सेल है उसकी वजह से भी ये हो सकता है। अब हम बात करेंगे कि कौन कौन से घरेलू उपाय हैं जिससे करने से ये ठीक हो सकता है। सो गाइस अगर आप अगर आपकी जो pharyngitis है वो ठीक होके वा, वापस से बार बार रिपीट करती है तो भी आप इस घरेलू उपाय को फॉलो कर सकते हैं, उसमें भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो pharyngitis की प्रॉब्लम है तो भी ये जो घरेलू उपाय है उसमें काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो जो हमारा फर्स्ट घरेलू उपाय है वो है इंक्रीज वाटर इंटेक। यस, पानी पानी आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पीजिए, क्योंकि जब आप पानी अच्छे से पियेंगे तो जो आपका गला ड्राई रहता है, सूखा रहता है, जिसकी वजह से गले में खराश रहती है, वो खराश आपको नहीं होगी। आपका जो गला है हमेशा वेट रहेगा, जिससे आपको सॉफ्टनेस फील होगी, गले में सॉफ्टनेस फील होगी। तो आप कम से कम दिन में चार लीटर पानी लेने की कोशिश जरूर करिए। आपको खुद को हाइड्रेटेड तो रखना ही है, साथ ही साथ आपको अपने डाइट पे भी इक्वली ध्यान देना है। जैसे कि अगर आपको pharyngitis की प्रॉब्लम है तो मैंने अभी आपको बताया इसके जो सिम्टम्स होते हैं, जो लक्षण दिखते हैं, उसमें आपको गले में बहुत छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स, लाल लाल जो दाने होते हैं, तो ये जो दाने होते हैं ये काफ़ी नुकीले से चुभन जैसी होती हैं। अगर आप इससे कुछ रूखा खा रहे हैं, रोटी खा रहे हैं या फिर चावल खा रहे हैं या फिर कुछ भी आप मन पसंदीदा खाना खा रहे हैं, स्पाइसी खा रहे हैं, मसालेदार खाना खा रहे हैं, इससे क्या होता है जो वो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो घिसते हैं, उसमें इरिटेट होता है और आप अच्छे से खाना खा नहीं पाते हैं। तो अगर आप इसे जल्द ठीक करना चाहते हैं तो आपको खाने में लिक्विड डाइट की तरफ ध्यान देना है। आप जितना सॉफ्ट और लिक्विड खाना खा सकते हैं उतना खाइए। इससे क्या है कि जो आपके ग्रैन्यूल्स हैं वो इरिटेट नहीं होंगे और बहुत जल्द आपको राहत मिलेगा। जो आप कर सकते हैं वो है सॉल्ट वाटर गार्गल। यस, नमक पानी का गार्गल इसमें भी काफ़ी बेनिफिशियल होता है, क्योंकि जो नमक होती है इसमें एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होती है। ये बैक्टीरिया को किल करता है और जो सूजन है उसे भी आराम करता है। तो आप नमक पानी का गार्गल भी कर सकते हैं, ये भी काफ़ी हेल्पफुल होगा। इसे बताने की जरूरत नहीं है, हर किसी को पता है कि नमक पानी का गार्गल कैसे करते हैं। सिंपल सा आपको एक गिलास पानी लेना है, उसमें आधा चम्मच नमक डालकर आपको हल्का सा गुनगुना करना है और फिर उससे आपको गार्गल कर लेनी है। ये जो प्रोसेस है आप दिन में कम से कम चार से पाँच बार करिए, बहुत जल्द आपको आराम मिलेगा। क्या नहीं करना है, सबसे पहला जो काम है आपको नहीं करना है वो है, अगर आप चाय या कॉफ़ी पीते हैं, निन्यानवे परसेंट लोग पीते हैं, तो अगर आप चाय या कॉफ़ी पीते हैं तो आपको बंद कर देना है चाय और कॉफ़ी पीना, क्योंकि जो चाय और कॉफ़ी होती है ये हमारे गले को ड्राई करती है। जब आपको खांसी होता है, बलगम होता है, तो वैसे केसेस में डॉक्टर आपको एडवाइस करते हैं कि आप वो कुछ हॉट लीजिए, कुछ गर्म खाइए पीजिए, इससे क्या है कि उसमें रिलैक्स मिलता है। लेकिन अगर आपको pharyngitis की प्रॉब्लम है तो वैसे में आपको चाय और कॉफ़ी पीने के लिए मना किया जाता है, क्योंकि इससे आपका जो गला है, जब आप चाय और कॉफ़ी पीते हैं उसके थोड़ी देर के बाद आपने नोटिस किया होगा आपको बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, आपका गला सूखा सूखा रहता है, तो ये आपके गले को ड्राई करेगा, तो इसलिए आपको चाय और कॉफ़ी अवॉइड करना है। दूसरी चीज़ है कि अगर आप में हैबिट है स्मोकिंग करने की, धूम्रपान करने की, तो आप इसे कम्प्लीटली बंद कर दीजिए, क्योंकि ये आपके सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदेह होने वाला है। अगर आपको pharyngitis की प्रॉब्लम हो रखी है तो उसे ये जल्दी से ठीक भी नहीं होने देगा। अगर आपको pharyngitis की प्रॉब्लम है तो आप एक घरेलू उपाय यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको pharyngitis बहुत लंबे समय से है और आपका जो कंडीशन है उसमें आपको बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है, आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम आ रही है, आप अच्छे से सांस नहीं ले पाते हैं, तो वैसे कंडीशन में फिर मैं आपको ये एडवाइस करूंगी कि आपको अपने नियरेस्ट डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। एंड डॉक्टर जो होते हैं सबसे पहले फाइंड करते हैं कि आपका pharyngitis किस कारण से है, बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन की वजह से है या फिर सीजनल जो चेंजेस हो रही है उसकी वजह से है। जो भी उसके रीजंस होते हैं पहले वो उसको फाइंड करते हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर आपको दवाइयाँ चलाई जाती है। अगर वो बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन की वजह से है तो ऐसे कंडीशन में आपको एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब किया जाता है। सो गाइस, ये थे आज के वीडियो। I hope कि आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर यस तो डेफिनेटली लाइक दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ना, अपने फैमिली फ्रेंड्स में जरूर शेयर करिए ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके। अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मुझे जब भी समय मिलेगा मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगी। एंड अगर आप मुझसे अपना ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर भी आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो गाइस, तब तक के लिए be healthy and be happy. Bye bye.